टॉप बेस्ट कैमरा स्मार्टफून अगर अगर आपको 30,000 के बजर वेंज में कैमरा स्मार्टफून चाहिए यह वीडियो आपके लिए तो बात करते हैं सीधा नमबो 5 की बात करो नमबो 5 पर यार मैंने रखा है LG G8x को अगर इस स्मार्टफून की बात करो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ पहले इसका प्राइज लाइक आपको 50,000 के बजर वेंज में देखनी को मिलता था लेकिन अब इसका प्राइज कम हो गया आपको 30,000 के बजरव्य में यह smartphone देखनी को मिल जाता है smartphone पूरा आपको loaded मिल जाता है आपको dual display देखनी को मिल जाता है जो कि OLED display Snapdragon 855 पूर साद साथ देखनी को मिल जाता है जो कि gaming के लिए बहुत ही जादा तगड़ा भी अब आप hardcore gaming करना जाते हो आप इसली नॉर्मली कर सकते हो 6GB RAM के साथ देखने को मिलता है प्लस भी मैं आपको ये चीज बता देना जाता हूँ कि जो स्मार्टफून है न आपको IP68 रेटिंग Water and Dust Resistance रेटिंग के साथ देखने को मिलता है मतलब आपको waterproof smartphone देखने को मिल जाता है अगर पानी में गिर भी जाता है 1.5 मीटर तक आप नॉर्मली डिपर करके रख सकते हो आदे गंटे तक तो याँ 30,000 के बज़र वेंच में आपको waterproof smartphone मिल जाना वो भी LG की और से और क्या चाहिए प्लस मैं आपको बदा देना चाता हूँ Miltricate certified यह smartphone अगर घर भी जाता है कोई भी प्रावलम नहीं आने वाली जल्दी तूटने है नहीं वाला तो भई LG brand है टॉप brand में ऐसे आता है प्लस भई अगर आप selfie लेने के ज़्यादा श्कीरों आपके लिए बहुत ही ज़्यादा तगड़ा होने वाला बैक camera में अगर आप photos लेगर करोगे तो आप अपने face को देख सकते हो कि photos में पूरा आ रहा है के नहीं आ रहा आपको dual display देखने को मिल जाती है जो कि spoon की प्लस प्रट आ जाता है आगे बात करते है नंबर फो की बात करो नंबर फो की बात करो नंबर फो पर यार मैंने realme के smartphone रखे है मैं दो smartphone बताओं का मैं बात कर रहा हूं realme x3 super zoom की मैं बात कर रहा हूं realme x7 pro की तो इन दोनों में से भाई जो भी आपको सही लगता है आप उस smartphone के और जा सकते हो अगर मैं आपको स्मार्टफोन की बात करूं तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि realme x3 super zoom में आपको IPS LCD देखने को मिलती है लेकिन जो realme x7 pro है वह आपको 5g smartphone भी मिल जाता है प्लस उसमें आपको super amulet display मिल जाती है जो की 120 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिलती है प्लस 5 में आपको यह भी चीज़ बता देना चाहता हूं कि realme x3 super zoom में आपको जो परसाइस तरह है वह बहुत ही तगड़ा मिलता है जो कि आपको snapdragon 855 plus देखने को मिलता है जो कि 7 nanometer technology के साथ बेज़ दोनों में आपको core camera setup मिल जाते है तो front camera में आपको 4K option नहीं देखने को मिलता फू थाउजन टू हंडड़ हमेश की बैंट्री जब 4300 में दोनों में देखने को मिल जाती है प्लस मैं आपको यह भी चीज़ बता देना चाहता हूं कि realme x7 pro में आपको 65 वाड का fast charger देखने को मिल जाता है जो कि कि आपके smartphone को सिर्फ और सिर्फ आदे गंटे में 35 मिनिट्स में फुल चार्ज कर देगा तो यहार में आपको दोनों ही smartphone के बता दी है अभी बात करते हैं दोनों में से कौन सा लेना चाहिए अगर स्पैसिफिकेशन के according देखा जाए डिजाइन लोकवाज देखा जाए तो real X7 एक तो निया लॉंच होगा है फाइव जी स्मार्टफून स्पैसिफिकेशन उसके ज्यादा दगड़े हैं लेकिन realme X3 Super Zoom का जो camera है उसके साथ जो processor है वह आपको बहुत अगड़ा मिल जाता है अगर आपने hardcore gaming करने है व्लागिंग करने है वह smartphone भी आपके लिए perfect deal हो यह तो आपके लिए perfect deal हो सकता है realme X3 Super Zoom आगे बात करते है no.3 की no.3 की बात करूई है no.3 पर मैंने फिर से रखे हैं दो smartphone मैं बात कर रहा हूं IQ 003 की and मैं बात कर रहा हूं Vivo V20 Pro की तो यहार दोनों smartphone आपको 5G देखने को मिल जाते है slim and stylish design दोनों का देखने को मिलता है जो IQ 00 003 है वह आपको orange color में बहुत ही ज्यादा सही लगे गा and जो Vivo V20 है इसके तीनों ही colors बहुत ही ज्यादा सूट करते हैं ठीक है दोनों में processor आपको ज्यादा तगड़ा मिल जाता है लेकिन IQ 003 का जो processor है वह ज्यादा तगड़ा है as comparison किया जाए Vivo V20 Pro के साथ लेकिन जो Vivo V20 Pro है उसका camera ज्यादा तगड़ा है as comparison किया जाए IQ 003 के साथ तो अपनी requirement देख लेना मतलग CDC बात है यार मैं आपको एक चीज क्लियर कर देता हूं आपको अगर gaming करनी है multi-dasking करनी है आपके लिए perfect deal होने वाला IQ 003 अगर आपको camera के recording smartphone चाहिए Vivo V20 Pro जो है वह आपके लिए perfect deal हो है तो Vivo V20 Pro आपके लिए perfect deal हो जाएगा आगे बात करते हैं नमबर टू की बात करूं नमबर टू पर यार मैंने रखा है सूट करते हैं स्नाइट एट सिक्स्टी फाव देखने को मिल जाते जो कि seven nanometer technology के साथ बेस्ट है पर सैसर भी बहुत अगरा मिल जाता है अगर आपने पर चाहिए यह स्मार्ट फून आपको के बहुत है अपर होने वाला आपको कैमरे के चाहिए अगर आपको पर सैसर तगडा चाहिए डिस्पेश चाहिए डिजाइन वगरा जलू को वाजब आपको स्मार्ट पर चाहिए यह स्मार्ट फून आपके लिए बैस्ट दील हो देगा अभी आगे बात करते हैं नंबर वान की नंबर वान की बहुत को नंबर वान पर यार मैंने रखता है सैमसंग गलक्सी ए फिस्टी टू को तो सबसे पहले बई मैं आपको यह चीज़ बता देना चाहता हूं कि आपक देखने को मिलते हैं जो कि डिस्प्ले इन मतलब सैमसंग के स्मार्ट फून का डिस्प्ले हो गया बैटरी लॉंग बैंटरी लाफ हो गया एंड प्राइवेसी सिस्टम हो गया यह चीज़ बहुत ही जादा तगड़ी होती है इसमें आपको फाइब फोन मिल जाता है सूपर एमुलेट डिस्प्ले मिल जाते हैं जो कि वान ट्वांटी रिफ्रेश्ट के साथ आते हैं जो कि गोईला ग्रास फाइब प्राइशन के साथ देखने को मिलती है और प्रेणी चैस्टिंग की बातकों को एंड्र इलावन देखने को मिल जाता है तीन वीनिट में यह स्मार् प्रेश्ट की बैटरी मिल जाती है 25 वाटका आपको फास चार्जर देखने को मिल जाता है 4500 वाटर इंड्र इमेज की बैटरी मतलव आपका एक देन तो नौमली निकाल देखा अगर आप हाड़कूर गेमिंग नहीं करते हो तो आपका एक देन तो नौमली नहीं निकलने वाला आपको आईपी 67 वाटर इंडस रिजिस्तन रेटिंग देखने को मिल जाते हैं मतलव वाटर प्रूफ स्मार्टफून है अगर आप मतलव वान मीटर तक अगर आप इस स्मार्टफून को डिप कर देते हो आदे गंटे तक तो भी आपका फून खराब नहीं होने बाल अभी मैंने आपको इतने स्मार्टफून बता दिया जो भी आप लीना जाते हैं वाटर प्रूस्मार्टफून में सच में यहां तक वो पहुंचते हैं ठीक है तो आप इस चीज को अपगा रखना तो यहार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खतम अगर आपको मेरे दोस्तों की बीचर दना उनको भी करना को लॉड़ो लिक्त ऑख तेन के पाग दोस्तों को